Friends, so guys welcome to my YouTube channel vsmedicoclasses. So friends आज हम डिस्कस करने वाले हैं elbow complex. So guys elbow complex के अंदर देखते हैं सबसे पहले कौन कौन से जॉइंट्स आते हैं। सो गाइज यहाँ पर देखिएगा एक ह्यूमरो अल्नर जॉइंट होता है, ह्यूमरो रेडियल जॉइंट होता है, प्रॉक्सिमल रेडियो अल्नर जॉइंट होता है और डिस्टल रेडियो अल्नर जॉइंट होता है। सो आइए गाइज इनको हम सबसे पहले इमेज में देखते हैं। Guys this one is your humerus and this is ulna and this is radius. So guys जो जॉइंट हमारा ह्यूमरस और ulna के बीच में बनता है उसको हम कहते हैं ह्यूमरो अल्नर जॉइंट, और जो जॉइंट हमारा ह्यूमरस और radius के बीच में बनता है उसको हम कहते हैं ह्यूमरो रेडियल जॉइंट। और गाइज यहाँ पर देखिए this one is ulna and this one is radius, ये दोनों, इन दोनों का अपर पार्ट है और यहाँ पर एक जॉइंट बनता है, इस पार्ट में यहाँ पर एक जॉइंट बनना है जिसको हम कहते हैं proximal radio ulnar joint. This one is your proximal radio ulnar joint. ये वाला जो होता है प्रॉक्सिमल रेडियो अल्नर जॉइंट होता है गाइज। ओके, और इसी तरीके से गाइज यहाँ पर हमारा नीचे चल करके नीचे भी एक जॉइंट बनाते हैं ये दोनों, उसको कहते हैं हम डिस्टल रेडियो अल्नर जॉइंट। अब इसको आप प्रॉक्सिमल रेडियो अल्नर जॉइंट कह सकते हो या फिर सुपीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट भी कह सकते हो। इसी तरीके से आप इसको डिस्टल रेडियो अल्नर जॉइंट कह सकते हो या फिर इंफीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट भी कह सकते हो। सो गाइज यहाँ पर एक देखिए नोट आ रहा है, बेसिकली जो elbow joint is considered to be compound joint. Elbow joint को हम कंसीडर करते हैं कंपाउंड जॉइंट की तरह क्योंकि ये फंक्शन करता है एज अ मॉडिफाइड और लूज हिंज जॉइंट की तरह। गाइज यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो हमारा elbow joint है वो लूज हिंज जॉइंट होता है, ना कि प्योर हिंज जॉइंट होता है। ओके, अब गाइज इसके पीछे रीज़न क्या है? इसके पीछे रीज़न ये है सिंपल सा कि जो हमारा elbow joint होता है उसके अंदर क्या होता है कि उसमें फ्लेक्शन एक्सटेंशन तो होता ही है, लेकिन उसके साथ साथ थोड़ा सा एबडक्शन अडक्शन भी होता है, इसी वजह से इसको हम लूज हिंज जॉइंट कंसिडर करते हैं। अब देख लेते हैं गाइज इसका degree of freedom. So guys degree of freedom देखिए इसमें क्या होता है, सिंपली वन डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है। वन डिग्री ऑफ फ्रीडम मतलब टू मोशन होते हैं इसमें। ओके, सो इसमें बेसिकली एक सैजिटल प्लेन होता है और कोरोनल एक्सिस होता है, उसके अराउंड हमारा फ्लेक्शन एक्सटेंशन होता है। ओके, सैजिटल प्लेन और कोरोनल एक्सिस फ्लेक्शन एक्सटेंशन होता है। गाइज यदि आपको एक्सिस और प्लेन में कंफ्यूजन हो या इनसे रिलेटेड कोई भी मोशन में कंफ्यूजन हो तो गाइज इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, आप डिस्क्रिप्शन से उसका लिंक ले सकते हो और उसको टॉपिक को क्लियर कर सकते हो। आगे देखते हैं गाइज, ये देखिए यहाँ पर सिंपल, इसमें क्या होता है small amount of axial rotation भी होता है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था। इसमें हमारा एबडक्शन अडक्शन भी होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है बेसिकली जो ulna होती है उसमें फ्लेक्शन और जैसे हम मतलब कि जैसे हम फ्लेक्शन एक्सटेंशन करते हैं तो उस दौरान क्या होता है जो हमारी ulna है वो एबडक्शन एडक्शन मोशन परफॉर्म करती है।
इसीलिए हम इस जॉइंट को मॉडिफाइड या फिर लूज हिंज जॉइंट कहते हैं rather than pure hinge joint. इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा प्योर हिंज जॉइंट नहीं है, प्योर हिंज जॉइंट इसको हम कंसिडर नहीं करते हैं, इसको हम लूज हिंज जॉइंट कंसिडर करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इसमें अबडक्शन और अडक्शन होता है। ओके फ्रेंड्स, सो गाइज आगे देखते हैं। सो गाइज यहाँ पर देखिए बेसिकली इसमें टू मेजर लिगामेंट होते हैं और फाइव मसल जो होते हैं इससे डायरेक्टली एसोसिएटेड करते हैं elbow joint से। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर गाइज मैं आपको एक कंसेप्ट क्लियर कर देता हूँ। गाइज हम टॉपिक पढ़ रहे हैं elbow complex, और elbow complex के अंदर ये फोर जॉइंट आते हैं, humero ulnar joint, humero radial joint, proximal radio ulnar joint and distal radio ulnar joint. लेकिन गाइज अगर मैं बात करूं elbow joint की, तो elbow joint में सिर्फ ये ही दो जॉइंट आएंगे, है ना। elbow joint में सिर्फ आपके ये दोनों जॉइंट आएंगे, मीन्स ये वाला ह्यूमरो अल्नर और ह्यूमरो रेडियल जॉइंट। ना तो हम इसमें सुपीरियर रेडियल अल्नर जॉइंट को इंक्लूड करेंगे, ना ही हम इन पे इसमें इंफीरियर रेडियल अल्नर जॉइंट को इंक्लूड करेंगे। तो elbow joint कौन सा होता है हमारा, सिर्फ इन दोनों जॉइंट को कंबाइन करके हम elbow joint कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो गाइज यहाँ पर देखिए, जैसा कि मैंने अभी बताया था, इसमें मेजरली, अ, कुछ दो लिगामेंट होते हैं इसमें मेजर, और फाइव मसल इससे डायरेक्टली एसोसिएटेड करती हैं। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देख लेते हैं कौन कौन सी मसल है वो। देखिए गाइस, इसका जो फ्लेक्सर कंपार्टमेंट है, फ्लेक्सर कंपार्टमेंट मीन्स आगे वाला जो मसल फ्लेक्शन कराती हैं, तो फ्लेक्शन जो कराती हैं वो इसमें बेसिकली तीन मसल होती हैं। ओके, उन तीन मसल का नाम क्या होता है बेसिकली, आपकी एक होती है ब्रैकियोरेडियलिस, एक होती है बाइसेप्स ब्रैकियाई और एक होती है आपकी ब्रैकियलिस। ओके, सो तीन हो गई हमारी ब्रैकियोरेडियलिस, बाइसेप्स ब्रैकियाई और ब्रैकियलिस। और इसी तरीके से आपका जो एक्सटेंसर कंपार्टमेंट होता है उसके अंदर टू जॉइंट टू मसल होती हैं। एक्सटेंसर कंपार्टमेंट के अंदर हमारी टू मसल होती हैं, वो होती है हमारी एनकोनियस और ट्राइसेप्स। ओके फ्रेंड्स, गाइस देखिए यहाँ पर एक नोट आ रहा है, इसमें देखते हैं basically proximal and distal radio ulnar joint are linked and function as one joint. Guys जैसा कि मैंने अभी आपको डायग्राम में भी बताया था कि एक प्रॉक्सिमल रेडियो अल्नर जॉइंट होता है, एक डिस्टल रेडियो अल्नर जॉइंट होता है, और ये दोनों जॉइंट जो होते हैं फंक्शनली लिंक होते हैं। फंक्शनली लिंक होते हैं गाइज, मतलब कि यहाँ पर अगर मैं आपको कहूँ तो एक सेपरेट एक स्ट्रक्चर में, मतलब ये अलग नहीं, मतलब कि जुड़े हुए नहीं होते। मीन्स यहाँ पर अगर मैं कहूँ इस तरीके से, तो ये दोनों जॉइंट एक दूसरे से दूर दूर हैं, लेकिन ये दोनों फंक्शनली लिंक होते हैं। फंक्शनली लिंक मीन्स अगर आपकी radius मूवमेंट करेगी तो मतलब अगर आपकी radius inferior radial joint पर मूवमेंट करेगी तो सुपीरियर रेडियल जॉइंट पर भी मोशन होना ही होना है। तो इस तरीके से फंक्शनली लिंक होते हैं। The two joint acting together, ये दोनों जॉइंट एक्ट करते हैं एक साथ, produce rotation of the forearm, forearm के रोटेशन के लिए, and have one degree of freedom of motion. इसमें सुपिनेशन प्रोनेशन होता है। गाइस जो हमारा सुपीरियर रेडियल जॉइंट होता है और जो इंफीरियर रेडियल जॉइंट होता है, ये दोनों मिलकर के हमारा सुपिनेशन और प्रोनेशन परफॉर्म करते हैं। सो गाइज आज की वीडियो में हमने सिंपल एक इंट्रोडक्शन लिया elbow complex के बारे में कि elbow complex में कौन-कौन से जॉइंट होते हैं, इसका क्या डिग्री ऑफ फ्रीडम है, कौन-कौन से मोशन होते हैं। तो ये बेसिक एक इंट्रोडक्शन था elbow complex, elbow complex का। सो गाइज यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो ओके फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thanks a lot to watching my channel vsmedicoclasses.